हाई गाईज मैंने में इस रुद्रा और यूट्यूब चैनल आज की इस वीडियो में मैं आप लोगो गवर्वेमेंट अप इंडिया के दो ऐसे वेबसाइट के बारे में बताऊंगा जहां से कि आप लोग ऑनलाइन लर्निंग फ्री आप कॉस्ट कर सकते हो यह दोनों वेब इंजीनियरिंग या फिर एंबीय कर लेंगे यह लोग आपके एंबीय के जो खुद के सेटिफिकेट होता है जो कि आप लोग प्राइबेट और इसे भी ज्यादा जैनुएन होता है यहां पर आप लोगों को सिंपली कोर्स करना है सारे वीडियो देखना है उसके बाद जॉब के लिए या फिर अगर आप लोग हायर एजुकेशन में इंट्रेस्टेट हो तो इसके लिए आप लोग इसे यूज कर सकते हैं तो आप लोगों को पसंद आएगा चली वीडियो की सुर्पात करते हैं और में दोनों वेबसाइट में कैसे अक्सेस करते हैं वहां पर क्या एक्जाम का क्या प्रशिचर है सारे चीजों के बारे मैं आप लोगों के इस वीडियो में बताऊँगा तो स्टे ट्यून वीडियो का आखरी तक देखना बिल्कुल ही मत बूलिए और अगले वीडियो में गाईज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि I am Bangalore के क्योंकि जब भी में वीडियो अप्लोड करूंगा तो आपके पास पहले नोटिपिकेशन आएगा और आप लोग उस वीडियो को मिस नहीं करोगे तो गई चली लैप टॉप में चलते और वीडियो की सुर्वाट करते हैं अब हम लोग अपने लैप टॉप में हैं और यहा उन्होंने edX के साथ जो की Harvard University का एक online learning का platform है उसके साथ मिलके उन्होंने IMBX का एक website बना है यहां पे आप लोग को online education मिलता है जैसे कि यह सारे courses आप लोग यहां से access कर सकते हो और उसके साथ साथ गाईज इनके CTM course और general management के जो courses होते mostly MBA के लिए सारे courses है तो अगर आप लोग उसमें interested हो तो हमारे चैनल को subscribe करना का इस बिलकुल भी मत बूलिए तो चली वीडियो की सुरुवात करते हो और बात करते हैं यह दोनों platform के बारे में क्योंकि अगले वीडियो में मैं इस IM Bangalore के courses के बारे में discuss करने वाला हूं तो subscribe करना बिलकुल भी मत बूलिए और bell icon को द सिंपली डाउनलोड कर सकते हो mostly इसके जो courses होते है वो IIT, IIM, ISC ऐसे बड़े institute के साथ है और इसका जो certification है वो UGC, AICT approved certification है तो यह सारे जो बड़े organization है इनके courses यहाँ पे आप लोगों को वीडियो देखने के लिए आप लोगों को कुछ नहीं करना बढ़ अगर आप लोग क सुरुवात करते हैं और यहाँ पर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि courses कहां से लेना है पहले आप लोगों को यहाँ पर simply sign in पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप लोगों को register कर लेना है अपने Google account से अगर आपके पास Facebook है या Microsoft का account है उससे भी आप लोग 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 ल से लिए simply आप लोगों को यहाँ पर option मिल रहा है जैसे कि all courses और नेशनल जोस्टे कोडिनेटर से इसमें आप लोगों को अगर आप लोगों को देखना है तो यहाँ पर all courses में क्लिक करना है का इस नीचे जाओगे तो जो भी organization है इसके साथ जुड़े होए उसके information है जैसे कि AICT, CEC, IGNO, IAM, Bangalore, NCRT, NIOS, NPTLS, UGC बगरा बहुत सारे बड़े-बड़े education के institute इसके साथ जुड़े हुए है तो यहाँ पर आप लोगों को यहाँ पर course catalog के बारे में बता देता हूँ है यहाँ पर course catalog में क्लिक करोगे तो all मतला अगर आप लोग को AICT के courses करना चाहते हो यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएंगे architect education बहुत सारे बड़े-बड़े institute के government institute के यहाँ पर courses मिलते है अगर आप लोग government institute में पढ़ना चाहते हो बट आप लोग college में access नहीं ले पा रहे है या फिर college में आपका admission नहीं हो पा रहा तो यहाँ से swim के courses आप लोग कर सकते हो औ इसका क्या pricing क्या आता है तो इसके लिए मेरे पास यह PDF है जो कि examination का है स्वायम का examination का लिए तो अगर आप लोगों को इसका link चाहिए तो मैं आप लोगों को description में दे दूँगा तो आप लोग भी से देख सकते हैं बाकी जो details के लिए मैं इसको अपने Google Drive पे ले ले लेता हू तो इसका जो fee है वो यहां पर आप लोगों को लिखा हुआ है 1000 रुपीज जेनरल केंडिडेट के लिए और 500 रुपीज ACST के लिए यह सिर्फ examination fee है पढ़ने के लिए आप लोगों को कोई amount पे नहीं करना पड़ता तो जो भी institute for government body से आप लोग certification लेना चाहते हो उसका course करके आप certification ले सकते हो तो simply यहां पर जैसे की स्वायम के courses में में गया तो यहां पर अपकमिंग enrollment अभी फिलाल तो बंध है कोई भी courses available नहीं है ongoing enrollment में जाओगे तो जो भी courses अभी available है जैसे की NIWT module 1 available है AICT का कुछ available है professional ethics बगारा कुछ courses communication का यह course available है तो अगर आप लोग MBA में हो त तो थोड़ा नीचे जाओगे तो यहां पर guys creative problem solving का course है तो यहां पर मैंने click कर लिया इस course को मैं पूरा complete कर सकता हूँ इसके platform पर यहां पर पूरा course का module आप लोग को मिल जाता है और कौन आपके जिसे की teachers का भी details आप लोग को मिल जाता है यहां पर course certification के लिए यहां पर आप टोटल आप लोग को चार में से तीन करने है और आवरेज जो है वो 25% आप लोग का अवरेज है ठीक है तो यहां पर इस सारे eligibility जो criteria है और certification पाने के लिए सारे चीजों को आप लोग को complete करना है उसके बाद guys आप लोग examination के लिए approval आपको मिलेगा आप लोग को examination देना है और आप लोग को E certificate यहां पर मिल जाएगा ठीक है तो यहां पर examination देना बहुत ही simple है यहां पर आप लोग को कब certificate मिलेगा अगर आप लोग score करते हो जैसे कि 10 से उपर score करते हो 25 से और जो exam का score है यह assignment का score है और यह exam का score है exam में आप लोग को minimum 30 रखना है और assignment में minimum 10 रखना है और उसके बाद आप लोग पास हो जाओगे इसको आप लोगों को यहां पर E certificate आप लोगों को मिल जाएगा तो यह basic procedure है यहां पर course करने का और यह AICT approved course है तो आप लोगों को इसके लिए attention लेने की कोई जरूरत नहीं पूरा वीडियो है यहां पर गाइस देखिए 3763 पीपल य जहां से कि आप लोग कोर्स कर सकते हो यहां पर आप लोगों को सारे कोर्स मिल जाएंगे तो कोई भी कोर्स में अगर आप लोग जैसे कि आउंगों कोर्स जो है जैसे कि यह बायो मेडिकल रिसर्च का है या फिर पाय और और इलेक्रोनिक्स का में लिए इंजिनियरिंग के जाना है और courses में आप लोग enroll हो जाओगे यह सारे वीडियोस अभी available है जो कि आप लोग कोस के लिए आप लोग कर सकते हो यहाँ पर काईज यह सारे assignment है जो कि आप लोगो complete करना है यहाँ पर आप लोग वीडियो आप लोगों को टेंशन लेनी की कोई ज़रुत नहीं है तो यहाँ पर लिखा हुआ NPTL online certification courses तो यहाँ पर नए courses में अक्सेस करने के लिए आप लोगो स्वयम में जाना होगा कि जो नए courses अभी आते हैं वो सारे स्वयम के website पर आते हैं और अगर आप लोगो को कोई दूसरा course करना है तो यह online archive है जो की जो सारे जो courses होते हैं NPTL के यहाँ पर आप लोगों को मिल जाते हैं तो mainly यहाँ पर वीडियो जो अगर चाहो तो आप लोगो मिल जाते हैं बट जो main website है वो है हमारा जो AI जो स्वयम का website है वो mainly अभी यूज होता है online education के लिए तो I hope यह वीडियो आपको पसंदाया होगा अगर आप सही education related career development के related में वीडियो सलाता रहता हूं और जो भी लोग private organization में पढ़ रहे हैं यहाँ पर आभी education ले रहे हैं तो वहाँ पे भी आप लोगों को बहुत सारे certification मिलते हैं जो की private organization के है but government organization के certificate ज्यादा validation रखता है अगर आप लग जो अपके लिए apply करते हो तो यहाँ पर आप लोग को government organization अप्रूब्ट इजी सी अप्रूब्ट आयाइटी आयाम के courses मिलते हैं तो I hope वीडियो आपको फसंदाया होगा thank you bye bye I'll see you in my next video